ये हम बंद करेंगे इसको, ये बंद कर दिया, लेकिन फिर भी एलईडी बल्ब हमारा जल रहा है। ये क्या रीज़न है? ये हमने स्विच को ऑन कर दिया है, वो फुल जल रहा है। बंद कर, हाँ एक बार और कर, ये देखो ऑन ऑफ कर रहे हैं फिर भी जलता रह रहा है दोस्तों। तो इसका हम रीज़न बता रहे हैं। हम अपने घर की सप्लाई स्विच बोर्ड से बंद कर देते हैं स्विच को, फिर भी हल्का हल्का बल्ब जलता रहता है और हमारी जो 100 लाइटें होती है वो ऊपर वाली वो भी जलती रहती है। तो आज की इस वीडियो में हम ये क्लियर करने वाले हैं दोस्तों, ठीक है। ये क्यों जलते हैं? हम बटन को, स्विच को ऑफ कर देते हैं फिर भी ये बल्ब चलता रहता है, इसका क्या रीज़न है दोस्तों, ठीक है। इसी के बारे में हम आज बात कर रहे हैं। और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी जो जनरल नॉलेज और मिलती रहे, ठीक है। हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे फिर से एक नई वीडियो के अंदर। एलईडी बल्ब की जानकारी दे रहे हैं। आप ही लोगों का मेरे कमेंट आया था, मेरे भाई लोगों ने कमेंट किया था मेरे इस वीडियो के ऊपर चैनल पर, ठीक है। वो बोल रहे थे हमारे घर के अंदर नई फिटिंग करवाई अभी ले। तो दोस्तों आपकी house fitting के अंदर ये वाली प्रॉब्लम आ रही है। एलईडी बल्ब हमारा स्विच बोर्ड का जो स्विच बंद करने के बाद में भी एलईडी बल्ब हमारा जलता रहता है थोड़ा थोड़ा नाइट के अंदर, और छत की सारी लाइटें स्विच बंद करने के बाद में भी सारी जलती हैं। तो इसका क्या प्रॉब्लम है, वो ही प्रॉब्लम आज इस वीडियो के अंदर हम दूर करेंगे। तो ये मिस्त्री की प्रॉब्लम है या किसकी प्रॉब्लम है, या फिटिंग के अंदर सामान नकली है या लाइट फिटिंग के अंदर प्रॉब्लम रहेगी, तो ये इसके बारे में हम इस वीडियो के अंदर बताएंगे। और अगर आपके पास एक टेस्टर और एक प्लास, ये दो चीज़ अगर आपके पास है तो आप खुद इसको प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं दोस्तों। तो कैसे करते हैं इसकी प्रॉब्लम सॉल्व, तो आइए देखते हैं इस वीडियो के अंदर। सिर्फ प्लास और टेस्टर की मदद से आप खुद अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं दोस्तों। अगर ये वाली प्रॉब्लम रहेगी तो दोस्तों आपके बिजली बिल ज़्यादा आने वाला है। और उसके बाद में भी हमारी जो 100 लाइटें होती हैं, एलईडी बल्ब होता है, चाहे भले वो गारंटी वाले हो चाहे नॉन गारंटी वाले हो, ठीक है। अगर ये इस तरीके से जलता रहेगा तो लाइफ टाइम तक सर्विस नहीं देगा, ये बीच में ख़राब हो जाएगी, क्योंकि ये प्रॉब्लम आ रही है, इसकी वजह से ये कुछ दिन ख़राब हो जाएगी दोस्तों। तो इसी जानकारी के लिए ध्यान से देखने के लिए वीडियो को स्किप नहीं करना है। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, ऐसी जानकारी आपको मिलेगी। सिर्फ एक टेस्टर से आपकी फिटिंग को चेक करना है किस टाइप से, तब इससे चेक करने के बाद में सारी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी, आप खुद करेंगे। तो अभी इस वीडियो को ध्यान से देखना, आपको समझाने के लिए मैं एक एग्जाम्पल के लिए ये वाला बोर्ड लिया है जो मेन बोर्ड है दोस्तों, ठीक है। तो आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ एक टेस्टर की मदद से आप खुद इस चीज़ की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं बिना मिस्त्री के ही, ठीक है। जैसे कि आपने फिटिंग कर रखी है, ये तो मैं तो डीपी वाला बोर्ड बता रहा हूँ जो मेन बोर्ड होता है। आपके वहाँ पर एमसीबी बॉक्स लगा हुआ होगा, लेकिन हम जब कुछ भी नहीं खोलना आपको, हम जो तरीका बता रहे हैं सीधे सिंपल दो तरीका बता रहे हैं, बहुत ही ईजी। जो हमारे जो मीटर से लाइन आती है वो वाले ही वायर को हम आपको देखना है। बाकी आपके मकान की house fitting के किसी भी बोर्ड को खोलने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले आपको यही देखना है, जैसे ये हमारा 5 पिन सॉकेट है, ठीक है। मकान के पूरे मकान के अंदर सभी के 5 पिन सॉकेट मतलब प्लग बोलते हैं इसको, इसके अंदर हम टेस्टर इस तरीके से ऐसे लगाएंगे, ठीक है। ऐसे लगाने के बाद में ये ध्यान रखना है दोस्तों, जब भी हम किसी प्लग के अंदर लगाते हैं तो राइट साइड वाला जो पॉइंट होता है, ये वाला राइट साइड वाला, ठीक है, जो स्विच के पास में होता है ये वाला, जैसे इसका स्विच ये है तो ये वाला राइट वाला है, तो इसके अंदर हम टेस्टर लगाएंगे ऐसे तो लाइट जलनी चाहिए दोस्तों, ठीक है। तो ये जैसे कि हमारे पास ये मीटर की लाइन आ रखी है, एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अब आपको क्या करना है दोस्तों, अब मीटर की ये लाइन आ रखी है, अभी मीटर की लाइन के अंदर आपको टेस्टर लगा कर देखना है इस तरीके से, ठीक है। ये देख सकते हो, अब दोनों वायर के अंदर एक में नोटल होता है और अब इसके अंदर नीले कलर के अंदर तो ये हमारा नोटल बना रखा हमने, और ये एक ब्लैक मान लो इसको, ये एक रेड मान लो, ठीक है। अभी पीले कलर के वाले में येलो कलर में आपको दिख रहे हैं लाइट की सप्लाई आ रखी है, तो इसका मतलब फेस वाला वायर ये है, और ब्लू कलर के वायर के अंदर कोई सप्लाई नहीं आ रही, तो इसका मतलब नोटल का वायर ये है। तो अब आपको क्या करना होता है दोस्तों, ये मीटर की लाइन है और अब हमारे जो house fitting की जो लाइन होती है जिसके अंदर हमारा दो तार होता है, ब्लू रेड होगा या ब्लैक रेड होगा। तो अब हम इस फेस आ रहे हैं, तो इस वाले फेस वाले वायर को हम जोड़ेंगे रेड कलर के अंदर। इसके अंदर जोड़ने के बाद में दोस्तों हमारी जो सप्लाई है ना, इस वाले राइट साइड के अंदर इसके अंदर आनी चाहिए, जो हम स्विच से ऑन ऑफ करते हैं, ठीक है। अभी आप देख सकते हैं अब ये इस तरीके से आ रही है, ठीक है। जैसे कि अभी हमने एक वायर जोड़ा है तो हो सकता है दोनों के अंदर भी सप्लाई आ सकती है, ये देख सकते हो। जब आप दोनों वायर जोड़ दोगे तो एक चीज़ की डिसाइड पक्की तय होगी। तो इसलिए मैं आपको एक वायर को और जोड़ लेता हूँ। इसके अंदर सप्लाई चालू है दोस्तों, आपको कट करके ही जोड़ना है, ठीक है। मैं तो एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ, मुझे एक्सपीरियंस है इस वजह से मैं जोड़ पा रहा हूँ, ठीक है। तो अब हम क्या करें दोस्तों, ये जैसे हमने सप्लाई जोड़ दी, ठीक है। अब इसके अंदर यहाँ से हम इसकी लाइट को कट ऑफ कर सकते हैं और ये फ्यूज सिस्टम है। जैसे कि हमारी लाइट की सप्लाई इसके अंदर आ रखी है, ये रेड कलर के वायर के अंदर दिख रही है आपको सप्लाई, अब इसके अंदर नहीं दिख रही। अभी क्या है दोस्तों, अभी इसी के अंदर दोनों वायर हमने उधर जोड़ दिए तो एक प्लग के अंदर ही सप्लाई आएगी, ठीक है। जैसे कि मैंने ये वाला वायर जोड़ा दूसरा, अब इसके अंदर जो मेन सप्लाई वाला वायर पॉइंट है इसके अंदर सप्लाई नहीं आ रही है और इसके अंदर सॉरी लाइट कटी हुई है, लाइट को मैंने ऑन कर दिया, ठीक है। अब हम इसकी सप्लाई देखेंगे, ये वाली जो हमारी जो सप्लाई है फेस वाले पॉइंट के अंदर लगी हुई है, तो हम स्विच को ऑन ऑफ कर रहे हैं तो ये हमारा फेस कट ऑफ हो रहा है, ठीक है। ये देख सकते हो, दिख रही है सप्लाई, ये टेस्टर के अंदर बल्ब जल रहा है। और जैसे ही हम इस स्विच को इसके अंदर लगाएंगे टेस्टर को, यहाँ पर कोई सप्लाई नहीं दिख रही, जबकि स्विच हमारा ऑन है, ठीक है। अगर इस तरीके से आपके घर की फिटिंग के सारे के सारे बोर्ड के अंदर इस तरीके से अगर कनेक्शन हो रखा है दोस्तों, तो आपकी house fitting की कनेक्शन एकदम कंप्लीट है। और जितने भी आपकी लाइट फिटिंग के एलईडी बल्ब लगे हुए हैं, 100 लाइटें लगी हुई हैं, तो वो स्विच ऑफ करने के बाद में नहीं जलेगी। ये बात का ध्यान रखना दोस्तों। अगर आपकी सप्लाई गलत हो रखी है और ये वाला फेस इसके अंदर आ रहा है, इसमें आना चाहिए और इसमें आ रहा है, तो ये हमारा जो फेस होता है दोस्तों, ये हमारा डायरेक्ट हो जाता है। इस वजह से हम स्विच को ऑफ भी कर देते हैं ना, तो कट नहीं होती लाइट्स। अब जैसे मैंने वायर इसके अंदर चेंज करूँगा, ठीक है, ये वाला वायर इसके अंदर लगाऊंगा और ये वाला वायर इसके अंदर लगाऊंगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। और ये वाला मैंने इसके अंदर लगा दिया। अब ये मैंने वायर को एक्सचेंज कर लिया। अभी क्या होता है दोस्तों, हमारी जो फिटिंग की है कनेक्शन गलत हो गई। अब ये हमारा रिटर्न उल्टा करंट आएगा, ठीक है। अब ये देख सकते हो दोस्तों, नोटल वाले ये प्लग है जिसके अंदर तो सप्लाई आ रही है, देखो, ठीक है, और अभी इसके अंदर नहीं आएगी। हम स्विच को ऑन ऑफ करेंगे फिर भी इसके अंदर सप्लाई नहीं आ रही है और इसके अंदर आ रही है। तो अभी क्या होता है दोस्तों, जैसे ही हमने स्विच ऑन ऑफ कर रहे हैं, स्विच को हम चालू बंद चालू बंद कर रहे हैं, फिर भी उसके अंदर सप्लाई की कटौती नहीं हो रही, सप्लाई नहीं कट रही। तो इसका मतलब ये हो गया दोस्तों, जब इसके अंदर मेन पूरे मकान की नोटल फेस उल्टा हो जाता है, तब हमारी स्विच से जो हमारा जो करंट होता है वो ऑफ नहीं होता है। इस वजह से हमारी छत की लाइटें, एलईडी बल्ब दीवार का अर्थ पकड़ के करंट डायरेक्ट हो जाता है और अर्थ दीवार का हल्का सा नमी होने की वजह से ये हमारी एलईडी लाइट चलती रहती है दोस्तों, ठीक है। ज़्यादातर ये वाली प्रॉब्लम बारिश के टाइम में बहुत ज़्यादा आती है। और हमारे जी जैसे कि हमने बल्ब चेंज कर रहे हैं, वायर जोड़ रहे हैं, स्विच ऑफ कर दिया, फिर भी हम जोड़ रहे हैं, तो हमारा करंट का खतरा है। तो दोस्तों हमारी इस वीडियो से आपको कुछ समझ में आया तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और कमेंट करके बताना और भी कुछ जानकारी चाहिए, ठीक है। अगर आप जब भी ये काम करें जूते पहनकर ही काम करना है दोस्तों, ताकि आपको बॉडी के अर्थ ना मिले, ठीक है। इस तरीके से एक टेस्टर की मदद से आप देख सकते हैं, इस टाइप से ये देख सकते हैं, इसके अंदर करंट सप्लाई आ रही है। ये वाला फेस हो गया, ये वाला अर्थ हो गया। अर्थ को हम पाइप के सॉकेट के अंदर लेफ्ट साइड में होना चाहिए और फेस हमारा राइट साइड में होना चाहिए। तो स्विच से ऑन ऑफ होता है। इसी वजह से ये वाली प्रॉब्लम रहती है। ये मिस्त्री की भी ज़्यादातर प्रॉब्लम नहीं रहती है। बाद के अंदर हमारी जो सिस्टम हम वायर को चेंज कर देते हैं या गलती से कोई लाइनमैन खंबे से सप्लाई को वायर को इधर उधर चेंज कर देते हैं, उस वजह से भी हो सकते हैं दोस्तों, ठीक है। अगर आपके घर में इन्वर्टर लगा हुआ है तो 100% ये प्रॉब्लम आएगी और इन्वर्टर प्रॉब्लम करेगा दोस्तों, ठीक है। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you so much, ठीक है, बाय बाय।